Hello friends, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है forex currency pairs और कमोडिटीज के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 4 August 2023 को यानी कि फ्राइडे को कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रह रहा है forex currency pairs और कमोडिटीज पर। तो सबसे पहला जो डाटा यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है जो कि इंपॉर्टेंट डाटा है वो सेवन ए एम पर हमें देखने को मिल रहा है और ए यू डी यू एस डी के ऊपर ये डाटा आ रहा है क्योंकि आरबीआई जो रिजर्व बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया है उसकी मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट आनी है और इसमें वो अपनी जो फ्यूचर की जो भी उनकी फाइनेंसेस से रिलेटेड जितने भी इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने या गिराने के लिए जो भी उनका आगे डिसीजन होगा उसके बारे में यहाँ पर झलक देखने को मिल सकती है। तो सेवन ए एम पर ए यू डी यू एस डी में हमें मूव देखने को मिल सकता है, तो इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। सात बजे, साढ़े ग्यारह बजे नेक्स्ट डाटा आना है इलेवन थर्टी ए एम पर E U R U S D के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि जर्मनी का फैक्ट्री ऑर्डर्स का डाटा आना है। जर्मनी फैक्ट्री ऑर्डर्स, जो जर्मनी है वो आ, सबसे बिगेस्ट उसका क्षेत्रफल है पूरे यूरोप में, तो इसका जो डाटा आता है उसका इम्पैक्ट EURUSD में देखने को मिलता है हमें। तो 6.4 ये पिछली बार था और इस बार ये माइनस वन पॉइंट फाइव रहने की उम्मीद है, मीन्स घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है तो EURUSD भी नीचे हो जाएगा और अगर ये 6.4 से ज़्यादा आता है तो EURUSD ऊपर की ओर को जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट डाटा आना है वो 12:15 पी एम पर आना है और उसका इम्पैक्ट भी EURUSD के ऊपर ही रहने वाला है क्योंकि फ्रांस का डाटा आ रहा है और फ्रेंच नॉन फार्म पेरोल का नॉन फार्म पेरोल का डाटा इंपॉर्टेंट डाटा होता है और इसके डाटा के ऊपर आप नज़र रखिए तो EURUSD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। और जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है फोर्थ डाटा वो टू पी एम पर आ रहा है और इसका इम्पैक्ट G B P U S D पर पड़ेगा। रीज़न है क्योंकि कंस्ट्रक्शन पी एम आई का डाटा आ रहा है ब्रिटेन का, तो कंस्ट्रक्शन पी एम आई का ये डाटा है और 48.9 ये पिछली बार था और इस बार 48 होने की उम्मीद है, मीन्स घटने की उम्मीद है। अगर ये और ज़्यादा घटता है तो G B P U S D भी नीचे हो जाएगा और अगर ये 48.9 से ज़्यादा आता है तो G B P U S D ऊपर की ओर को जाएगा। तो इसके अलावा और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर आ रहा है, लेकिन ये सारा डाटा इसका फ़ायदा आप तभी उठा सकते हैं अगर एक्सनेस पर आपका Forex Trading अकाउंट हो। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। आपकी हेल्प के लिए मैंने यहाँ पर आई बटन में वीडियोस बनाई हुई हैं कि कैसे अकाउंट बनाते हैं, स्टेप बाय स्टेप कैसे मनी ऐड करते हैं, विड्रॉ कैसे करते हैं और पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होते हैं और जो मनी आपकी विड्रॉ होती है वो बैंक टू बैंक आपके अकाउंट में आती है। मीन्स कंपनी बैंक में एक बैंक में पैसा डालती है और पैसा फिर उसके बाद आपके अकाउंट में आता है। तो यहाँ पर बहुत ही सेफ ये ट्रांजैक्शन का तरीका है और मैं सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ और मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा है।
साथ ही इनका अपना एनालिसिस होता है जो ये आपको टाइम टू टाइम बताते रहते हैं, टारगेट्स देते रहते हैं और साथ ही जो डाटा होता है उसके बारे में अपडेशन भी देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपका अकाउंट अभी भी एक्सनेस पर नहीं है तो जल्दी से एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। नेक्स्ट जो डाटा है उसकी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है 2:30 पीएम पर और यहाँ पर जो इम्पैक्ट रहने वाला है वो रिटेल सेल्स का यहाँ पर डाटा आ रहा है और जो रिटेल सेल्स का डाटा है वो यहाँ पर EURUSD के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा क्योंकि यहाँ पर यूरोपियन कंट्रीज का रिटेल सेल्स का डाटा आ रहा है, तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। इसके अलावा जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो 6 पीएम पर आ रहा है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा है और 6 पीएम पर आपका एक डाटा नहीं आ रहा, तीन इंपॉर्टेंट डाटा आ रहे हैं और इम्पैक्ट तो ज़रूर पड़ना ही पड़ना है 6 बजे यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि DXY के ऊपर। अब जो डाटा आ रहा है सबसे पहले एक तो यूनाइटेड स्टेट्स का एवरेज अर्ली अर्निंग्स का डाटा आ रहा है और दूसरा जो डाटा आ रहा है वो नॉन फार्म पेरोल का डाटा आ रहा है और तीसरा अनएम्प्लॉयमेंट रेट इसका डाटा आ रहा है। तो ये तीन डाटा यहाँ पर शाम को आ रहे हैं 6 बजे और DXY में मूव आना ही आना है और उसका इम्पैक्ट भी पड़ना है बाकी forex pairs के ऊपर और कमोडिटीज़ के ऊपर भी, जैसे क्रूड ऑयल, सिल्वर, गोल्ड, इनके ऊपर इसका इम्पैक्ट ज़रूर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर DXY में आप ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन स्प्रेड थोड़ा सा ज़्यादा है इसका, तो आप ट्रेड उसमें ना लेकर के अगर आप EURUSD में ट्रेड लें तो आपको ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट रहेगा क्योंकि स्प्रेड यहाँ पर कम है। और अगर आपको पता नहीं है कि स्प्रेड क्या होता है तो यहाँ पर वीडियो है, उसमें आपको पूरा डिटेल में मैंने बताया हुआ है कि क्या होता है स्प्रेड। तो DXY के मुकाबले यहाँ पर EURUSD और GBP USD जो है उनमें स्प्रेड कम है और उनमें आप ट्रेड ले सकते हैं। मूव बिल्कुल अपोजिट आता है इन दोनों का DXY से। DXY जितना ऊपर को जाएगा उतना ही ये नीचे को आ जाएंगे और DXY जितना नीचे को जाएगा उतना ही ये दोनों ऊपर की ओर को जाएंगे। तो DXY के बेसिस पर आप उल्टा ट्रेड अपोजिट साइड को ट्रेड ले सकते हैं इनमें। और इसके अलावा जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आना है वो डाटा आएगा 7:30 पीएम पर और कनाडा का डाटा आना है। इम्पैक्ट जो पड़ेगा USD CAD के ऊपर पड़ेगा क्योंकि इनका PMI का डाटा आ रहा है, तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। USD CAD के ऊपर 7:30 बजे डाटा आना है और जो नेक्स्ट डाटा आना है वो यहाँ पर 10:30 पर डाटा आना है। और ये जो डाटा आना है यूनाइटेड स्टेट्स का बेकर ह्यूज ऑयल रिग, और टोटल रिग काउंट का डाटा आना है। तो टोटल ह्यूज ऑयल रिग का मतलब है कि जितने भी मशीनरी जो कि प्रोडक्शन कर रही हैं क्रूड ऑयल का, उनकी संख्या 529 पिछली बार थी। अगर ये यहाँ पर बढ़ती है, अगर ये यहाँ से यहाँ से ज़्यादा आती है, इससे ज़्यादा 529 से ज़्यादा आती है, इसका मतलब है सप्लाई बढ़ जाएगी। और सप्लाई अगर बढ़ जाएगी तो उसकी वजह से जो प्राइस है वो नीचे को आएंगे। लेकिन अगर यहाँ पर 529 से कम हो जाती है इनकी संख्या तो सप्लाई घट जाएगी और इसका मतलब है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ सकते हैं। इम्पैक्ट आपको साढ़े दस बजे के बाद देखने को मिल सकता है और मंडे या ट्यूसडे को भी, मंडे और ट्यूसडे तक भी आपको इनका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। टोटल रिग में हमारे जो oil rig plus natural gas दोनों आ जाते हैं, जिसमें कि हमें पता लग जाता है कि नेचुरल गैस में क्या चल रहा है। तो नेचुरल गैस के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। 664 टोटल रिग्स थे जो कि एक्टिव थे और इनकी संख्या अगर बढ़ती है तो नेचुरल गैस के ऊपर इसका असर पड़ेगा नेगेटिव, अगर घटती है संख्या इनकी तो नेचुरल गैस के बाद पॉजिटिव असर पड़ेगा। तो ये जो डाटा है ये क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल और साथ ही जो नेचुरल गैस और एक्सचेंज यूएसडी है उनमें आपको इम्पैक्ट इनका इस डाटा का देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये जो डाटा है वो हमने बताया आपको फ्राइडे का, और I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, और अगर हमारा चैनल आपको पसंद आता है तो चैनल को लाइक और साथ ही सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और दोस्तों जितना आप शेयर करेंगे उतना नॉलेज भी बढ़ेगा और साथ ही हमें भी एक प्रोत्साहन मिलता है अगर हमारी वीडियोस पे अच्छे रिस्पॉन्सेज हमें देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.